समस्याओं का समाधान ऋषि चिंतन से। जब आदर्शवादी निश्चय के व्रत टूटते हैं तो आत्मविश्वास उठ जाता है। लगता है यह सब तपस्वी मनस्वी लोगों का कार्य है, अपने बलबूते का यह सब नहीं है, फिर कदम बढ़ाने से क्या लाभ। समाधान। ऐसा प्रायः जप तप ध्यान धारणा व्रत उपवास स्वाध्याय ब्रह्मचर्य अस्वाद जैसे संदर्भों में तो होता है। पूर्व अभ्यास तो रहा नहीं होता, अड़चनों की पूर्व कल्पना नहीं होती, संचित कुसंस्कार किस प्रकार आड़े आते हैं उसका भी अनुभव नहीं रहता। ऐसी दशा में उत्साह का स्तर आवेश जैसा ही होता है। आवेश स्थायी नहीं होते। जब शोक, क्रोध, ललक, लिप्सा जैसे भावावेश समय के साथ साथ ठंडे पड़ने लगते हैं, घनिष्ठता, मित्रता परिचय मात्र बनकर रह जाती है, तो आदर्शवादी निश्चयों का चिरस्थायी बने रहना कैसे संभव होगा। आदर्शवादिता के किसी पक्ष पर कदम बढ़ाना हो तो सरलता इसमें पड़ती है कि छोटे-छोटे व्रत, अणुव्रत लिए जाएं और उन्हें हर हालत में पूरा करके रहा जाए। जैसे उपवास का अभ्यास करना है, पहले सप्ताह में आधे दिन का व्रत रखा जाए। जब वह पूरा हो जाए तो स्वयं अपने साहस को सराहा जाए और तीस दिन तक वही प्रक्रिया ठीक तरह चलती रहे तो एक दिन का फलाहार समेत व्रत किया जाए। यह क्रम चल पड़े तो पानी, छाछ, शाकू का रस आदि लेकर उस व्रतशीलता को महत्वपूर्ण स्तर तक पहुंचाया जाए। इसी प्रकार ब्रह्मचर्य में एक एक दिन बढ़ाते हुए उस स्थिति तक पहुंचा जाए जिसमें महीनों संयम पूर्वक रहा जा सके। उपासना के लिए श्री गणेश पाँच मिनट से भी किया जा सकता है। फिर जैसे तैसे मन लगने लगे उसमें अभिवृद्धि करते रहा जाए। दुर्गुणों को छोड़ने के संबंध में भी यही बात है। बीड़ी सिगरेट दैनिक प्रयोग में एक एक करके कम करते चला जाए और अंत में उसे पूरी तरह छोड़ दिया जाए। लोक मंगल के लिए अनुदान निकालने में भले ही आरंभ में न्यूनतम राशि से शुभारंभ किया जाए, पर उसे दैनिक एवं नियमित रखा जाए। नागा होने पर भूल पड़ने की स्थिति में उसका प्रायश्चित करने के रूप में अपने को छोटा मोटा शरीर दंड या अर्थदंड दिया जाए। नियमितता बनी रहने पर मनोबल बढ़ता है और बड़े कदम उठा सकना, उनका निर्वाह चलते रहना संभव एवं सरल हो जाता है। पुस्तक समस्याओं का समाधान ऋषि चिंतन से, पृष्ठ तेरह चौदह।
हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि आपको नोटिफिकेशंस मिलते रहें।